कि जो भी दो जुद है, ये मंदी, ये पूल, कि तितनी जो इस पूल का रस जुद ने आई है, ये सुन जी जो के सुटे से चुप चुप कर जा रही है, ये के कराएं, ये कुर सीचेस पर सनुख विशा की तरह सो रहा है, सनुख प्पूब हम, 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 ये मेरे पिछर जो पहार है, वो जुटा दे रहे हैं, जो नमाइसों की तरह बढ़ा हुआ है, और ये अंदा दे लिए कोई पतं भी, ये पानी और ये कवर रफू, इस पे प्रइथा मक्खी को पकरता हुआ, ये मैंड़, ये मचीरी मेरिना, और ये चुप च आपकर अप्रोड खादी भी गुले भी, ये इस सूरत साथ बरा, और इस पर से कोज़रते हुए, जो जून करते हैं ये चिर्या, कवाद जिसमें हम साथ ले रहे हैं, ये सूरत जो हमें रोश्य देना है, ये तक कोच लेकर हमारा इंवारिमंट बनाते हैं, आपको पता है, मैं और संव धी इस इंवारिमंट का हिस्टा है, चोंकि इस पर असर अंजाज होते हैं, तो हम कह सकते हैं के? Environment is everything around an organism that affects its life किसे जन्दार के एक एक हर वो चीज जो उसकी जिन्दगी को मुतासर गर्दी है आप ने गोड़ किया कि हमारा environment जन्दार और बेचान चीजों का मिलाप है जैसे सलू जन्दार है और ये कुसी ही बेचान है मैं जन्दार हूँ और ये मट्टी बेचान क्योंकि ये सांस नहीं लेख सकती ओ ओ ओ ये तिटली ये भी जन्दार है जन्दार चीजों को हम living things कहते हैं जैसे ये तिली एक living thing है क्योंकि ये सांस ले रही है और बेचान को हम non living things कहते हैं जैसे ये कुरसी एक non-living thing है क्योंकि ये सांस नहीं ले सकती तो इससे हम ये कह सकते हैं कि हमारा environment दो components यानि दो जुस पर मुश्तमित है Living things and non-living things together make up our environment जांदार और बेजान चीज़े मिलकर हमारा माहाल बनाती है Living things यानि के जांदार को हम biotic भी कहते हैं और non-living thing यानि बेजान को हम e-biotic कहते हैं और ये बेजान मती e-biotic ये bacteria biotic है और ये आग e-biotic तो इससे हमें ये बता चला कि biotic components में ये सब चांदार क्यानी living things शामेर हैं जैसे plants यानी पोते हैं